आप देख रहे हैं दखल न्यूर्ज नागरिक्ता संशुधन कारून के खिलाफ लगी 140 याचिकाव पर सुप्रीम कोट में सुनवाई शुरू हुई चीफ जस्टिस S.A. बोबड के अध्यक्षिता वाली तीन सदस्य बैंच ने इन याचिकाव की सुनवाई की बैंच में जस्टिस S. अब्दुल नजीर और संजीव खन्ना भी हैं बैंच ने केंद्र को इन याचिकाव को लेकर नोटिस जारी किया था सरकार की ओर से अटरिनी जनरल ने नई 84 याचिकाव को लेकर जवाब देने के लिए कोट से 6 हफ़ते का वक्त मांगा सरकार का पक्ष सुनने के बाद कोट ने सरकार को नई याचिकाव पर जवाब देने के लिए चार हफ़ते का समय तै किया इस मामले से जुड़ी कोई भी नई याथिका स्विकार नहीं की जाएगी वहीं कपिल सिब्बल ने कहा कि C.A. को रद किया जाए अगर ऐसा नहीं हो सकता है तो इसे दो महिने के लिए निलंबित कर दिया जाए इस पर सुप्रीम कोट ने कहा कि हम इस कानून को रद नहीं कर सकते हैं निलंबित करने को भी रोक लगा ना माना जाएगा ऐसा हम नहीं कर सकते हैं सुप्रीम कोट ने नागरिक्ता संशोधन एक्ट के मसले को सम्मिधान पीट के हवाले करने के संकेर दिये हैं अब चार हफते के बाद इस मसले पर सुनवाई होगी जिसमें पीट का गठन किया जाएगा सुप्रीम कोट में अपील की गई थी कि कोई हाई कोट नागरिकता संशोधन एक्ट पर कोई सुनवाई ना करेगी इस पर कोट ने आदेश दिया कि कोई भी हाई कोट इस मसले पर सुनवाई नहीं करेगी। अर्थ विवस्था के मोर्चे परमोधी सरकार के लिए एक और जटका है इंडिया रेटिंग्स लविश्टेशन। इंडिया रेटिंग्स अगले वर्ष के GDP ग्रोथ अनुमान को घटा कर 5.5 फीसिदी किया गया। इसके अलावा, आएमफ ने इस वर्ष के GDP ग्रोथ अनुमान को 4.8 फीसिदी किया था। भारा सरकार के राष्टे सांखे की कार्याले के 5 फीसीदी का बढ़त होने का अनुमान लगाया है यानि अगले साल भी इसमें बहुत मामूली बढ़त होगे पिछले साल नवंबर महिने में फिच सम्हू की इस रेटिंग एजन्सी ने भारत के जीडीपी में इस वित्वर्ष यानि 2019-20 में जीडीपी में 5.6 फीसीदी की बढ़त होने का अनुमान लगाया था इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के एकनॉमिक्स सुनील सिन्हा ने कहा हमें उमीद थी कि वित्वर्ष 2021 में कुछ सुधार होगा लेकिन जोखिम बना हुआ है जिसकी वधा से भारतिय अर्थ लवस्था कम खपत और कमजोर मांग के चक्र में फस्थी दिख रही है कलेक्टर का ऐसा व्यवहार मैंने पहले कभी नहीं देखा पूरे व्यावरा को कैद खाना बना दिया मध्यवदेश में नंगा नाच चल रहा है ये घिनानी हरकत बिना उपर के इशारे पर नहीं हो सकती मैडम सोनिया गांधी के इशारे पर कॉंग्रेस शाशितर राज्यों में यह हो रहा है एक मंत्री सांसत का अपमान कर रहे हैं क्या कलेक्टर को हख है कि वे ठपड़ वर्सा है SDM दड़ा कर पीटे शिवराज सिंग ने कलेक्टर और SDM के क्रप्ते को दंड़नी आपराज बताते हुए कहा कलेक्टर को निलंबित कर आपराधिक प्रकरंड दर्ज किया जाना चाहिए सिये का विरोध होना और विरोध में ऐसा लगता कह दिया गया है कि अब सरों को कुछ भी करो आगर किस हैसे से कलेक्टर ने चाटे मारे क्या कलेक्टर को अधिकार है कि वो सरे आप कानर पकड़ के जंदा के लोगों को खीचे जब मन में आए धड़ा दर थपड़ बरसा दे कैसी हम को यह हक है कि वो कारी करता हम को दोला दोला के पीटे शिवरा सिंग चोहान ने बंतरी जीतू पटवारी और पीसी शर्मा पर भी निशाना साधा और कहा यहम बंतरी पद पर रहने के काबिल नहीं है गारी बंगले अधिकार मिले हैं तो किसी को डातने के लिए अपमानित करने के लिए नहीं मिले हैं प्रदेश के विकास और जंता के कल्यान के लिए मिले हैं लेकिन सत्ता के नशे में इतने चूर हो गए हैं कि कुछ दिखाई नहीं देता कहते हैं सांसद को बाहर करो कॉंग्रेस का साधरन कारिकर्ता जिला योजना समीति की बैठक में बैठते हैं और सांसदो विधायकों को जगा नहीं रहती है यह मंत्री को अगर बंगला और गारी मिली है अधिकार मिले तो किसी को डाटने के लिए अपमानित करने के लिए भागाने के लिए इसके लिए नहीं है प्रदेश के विकास उर्जंता के खल्यान के लिए सत्ता के नसे में ऐसे चूर हो गए यह कोई लिखा ही नहीं देता सांसत को बाहर करो साधान कारी करता बैठते हैं बैटकों में योजना समीती की सांसत विलायक को जगे नहीं रहती दिपक्ष के आये तो उनके कारी करताओं के बाद बैठ जाओ मध्यप्रदेश के राजगड में पूर्व मंत्री बद्री लाल की जवान फिसल गए राजगड में सीए के समरथन में निखली भाजपा की रैली में लिए कलेक्टरों जि प्र he bets कलेक्टर द्वारा मार वेaccord करने की विरोध में भाजपा ने सभाप की इस दोरान पूर्वबंत्री बद्री प्रिलाल यादव ने सभा में कलेक्टर को लेकर घटिया टिपड़ी कर डाली है। कहा कि कलेक्टर कॉंग्रेस के कारेकरताओं को प्रेम से दूद पिलाती हैं, गोद में बिठा कर दूद पिलाती हैं, और भाजपा कारेकरताओं को चाटे मारती हैं। ये बदले की भावना है, ख्याक मामला कुछ भी हो, कलेक्टर ने भले ही गलत किया हो, मगर एक महिला पर इस तरहा की खटिया से पड़ी का किसी को भी कोई अधिकार नहीं है सभामे बड़ी संख्या में भाजपा कारेकरता मौजूद रहे, इसमें पूर्व सीएम शिवराव सिंग चोहान, नेता प्रतिपक्ष गोपाल भारगाव के लाश विजय वरगे भी शिरकत करने पहुचे, ये सभी कलेक्टर निधी निवेदिता के खिलाफ FIR करवाने पहुचे थे, राजगर में चप्पे चप्पे पर पोलिस बलतैनात किया गया था, आपको बता दे कि राजगर की घटना को लेकर कलेक्टर निधी निवेदिता को हाइकोट ने नोटिस भेज दिया है, मध्यप याचि का हर्श वर्धन शर्माने लगाई है, इस मामले में अधिवक्ता पुन्य मित्र भारगव ने बहस की, राइपुर उस्तित मुखमंत्री निवास के खार्याले में वित्वर्ष 2021 के बजट की तैयारियों के सिलसले में बैठक आयजित की गई, इसकी अधिक्षिता ख विभागी मंत्री तथा वरिष्ट अधिकारियों के साथ विचार विमर्ष किया, पैठक में चिकित्सा शिक्षा और वानिजिकर GST विभाग के प्रस्तावों पर भी चर्चा की गई, इस पैठक में सभी विभागों के मुख्य सचिव, प्रमुख सचिव, वासचिव उप वस्तेत रहे, मद्वदेश सरकार के जनसंबर्ग मंत्री और जिले के प्रभारी मंत्री विची शर्मा अपने नीजी दौरे पर हो जंगबाद पहुँचे, मीडिया से चर्चा के दौरान उन्हें राजगर्ण में हुए घर्नाक रब्र कहा कि बाचपा कारिकरताओं ने मह इस तरह का कायरताफून काम कर रहे हैं, उन्होंने यह भी कहा कि निश्चित तौर पर एक महिला पर अटेक हुए हैं, महिला अभिकारियों ने जो भी किया ठीक था, हम यह देखेंगे कि उनके खिलाब कोई करवाई ना हो और हम उनके बीचे हैं, संग को मानने के सवाल पर शर्मा ने कहा कि संग की क्या यही संस्कृती है और हमको तो पूरे मद्प्रदेश में ऐसे ही अधिकारी चाहिए जो दबंगों से और कानून तोडने वालों से निपड़ सके। आग इतनी भीशन थी कि पल भर में चार बुलेरो एक स्कॉर्पियो जल कर खाक हो गई। फाइबी गेट की तीन गाड़ियों के साथ पूरे अमले ने भारी मशक्त की तब कहीं जाकर रात में करीब तीन वज़े आग पर काबू पा सके। गनी मत रही कि यह आग अन्य दु गौलियर वेपार मेले में आटो मोबाइल सेक्टर के गेट से दूतरी दुकान महिंदरा शोरूं की है। इसके किसी भी देश वासी को कोई नुकसान नहीं होगा यह कानून देश में नागरिक्ता देने का कानून है। इसका सब को समर्थन करना चाहिए। दूसरे देश में जो अल्पसंध्यक हैं जिन्हें प्रतारित किया जा रहा है इस कानून से उन्हें न्यायब मिल जाती और धर्म को कोई नुट्थान नहीं होगा ना ही किसी की नागरिक्ता जाएगे। नागरिक्ता संसोधन का अनूल के समर्थन में निकाली ते रंगाय यात्रा में कैस्ता अंगठन के लोग शामिल हुए। जो नागरिक्ता संसोधन विदेख पास हुआ। और इसे विदेख का मकसद यही था कि जो हमारे अफगानिस्तान, बग्रादेश और पाकिस्तान के जो हमारे अर्वसंक्यक संस्दाई के लोग उनको नागरिक्ता देने का विश्य है। भारत के किसी नागरिक को किसी समुदाय को कहीं किसी प्रकार का कोई नागरिकता समाप करने जैसा विस्था इसके अंदर कहीं नहीं है इसक गरोध किया और इसलिए हम सब लोगों ने देश वासियों ने विचार किया कि इसके बारे में लोगों को एक जन जागरन चलना चाहि कि इससे कानून का मकसद क्या है और इसलिए इस प्रकार का यह जो विदयक पास हुआ है नागरिकता संसोदान वेदे कि इसके समर्थन में आप देख रहे हैं कि यह जो आज सब इसके समर्थन में शाथी में पड़ेगा एसपी क्राइम निश्चल जहरिया के मुताबिक मुखबिर की सूचना पर इंदर बिहार कॉलोनी इस्थित मकान नंबर सी 106 पर छापा मारा वहां अलग-अलग कमरों में चार युवतिया मिली उनमें से एक उजबेकिस्तान दो निपाल की वाएक कोलगता की है इस दोरान सेक्स रेकेट चलाने वाले साजिद हुसेन खान और ग्राहक रामकिशोर मीना को गरफतार किया गया रामकिशोर सतना में भारती एस्टेट बैंक की मुख़े शाखा का मैनेजर है उजबेकिस्तान की कॉल गर्ल टूरिस्ट व्रीजा पर दिल्ली आई थी दिल्ली में वे मालवी नगर इस्टेट कॉलोनी में किराय से रहती है आजये नाम का युवक उसकी दलाली कर रहा था उसे भोपाल में साजिद ने देड़ लाख रुपे के पैकेज पर पंधरा दिन के लिए बुलाया था फूरिस पूश्टाश में पता चला कि वे दिन में एक बार के दस हजार वा एक रात रुखने के पचीज हजार रुपे लेती थी नेपाली युवतियों के देवेपार के रेट कम थे ग्रोव के सरगनास साजिद हुसेन ने ग्रहकों को उनकी बताई जगां से अड़े तक लाने वा वापस छोलने के लिए स्कौड़कार की सर्विस दे रखे थी मौके पर मिले मैनेजर रांकिशोर मीना को एमपी नगर से कार से इंदर बिहार कॉलोनी पहुचाया गया था दियस्पी क्राइम सलीम खान के मुताविक मौके पर मिली युवतियों में एक साजिद की पतनी है वे बंगाल की रहने वारी है पती के कहने पर वे भी देवापार करती है पुलिस पूश्ठाच में सरगना साजिद ने बताया कि वे दो साल पहले तक मुंबई में कपड़े की कटिंग का काम करता था एरपोर्ट रोट की इंदविहार कालोनी में सी 106 मकान में एक दलाल किराय की मकान में लेकर इन लड़कियों को रख रहा था बैंक मैनेजर स्ट्रीट बैंक आफ इंडिया में जो रंगया तो पकड़ा गया दलाल ने जो बताया है कि दिल्ली के दलाल के दौरा इनको भीजा जाता है उजबेकिस्तान की लड़कियों को और दलाल के माद्यम से यहां आई हैं इनके बीजा और पासपोर्ट के संबन में ज्यानकारी ली जा रही है देड़ लाख के पैकेज के अलावा उसके लिए रहना खाना सहित सारी सुविधाएं मुफ्त में मिलती थी उसके आने जाने का खर्चा भी शाजित को देना पड़ता था बच्चों को लेकर विवाद इस कदर बढ़ा की पांच छे लोग हैवान बन गए और एक जिन्दा आदवी को बेरहमी से केरोसिन डाल कर आग लगा दिये पिड़ित दलित युवक साथ प्रतीशत तक चल गया जिसे सागर के अस्पताल में एडमिट किया गया और उसके बाद उसे भोपाल रेफर कर दिया गया अब यह मामला तूल पकड रहा है युवक दलित है और उसका परिवार डरा हुआ है जगां जगां मदद की गुहार लगा रहा है पूरा परिवार अपनी जान को खत्रा भी बता रहा है ऐसे में राष्ट्य अनुसुचिज्जाती आयो के उपाध्यक्ष डक्टर मुरुग पांचों हैवानों को अच्छे से जानता है उनके नाम पते भी बताए इसके लावा अनने लोगों की पहचान भी बताई पिडित का दर्द सुनकर डॉक्टर मुरुगन ने अनने अभ्युक्तों के खिलाब कारवाई करने की प्रदेश सरकार से मांगती है इसके अलावा है तकोश से भी मदद के लिए कहा है आगे के इलाज के लिए डॉक्टर मुरुगन ने बताया कि पिडित धंसिंग अहिर्वा को दिली के सफदर गंज हॉस्पिटल में ले जाए जाए जाएगा जिसके लिए एर अंबिलेंस की मांग की गई है मांगती है इस इस फदू आएगा जाएप特ष का ले और ने समय आए ए ट्टय विए को एमजित ट्डाएग वत्यू है एंजित आपको बता दे की पूरा मामला है क्या दरसल मोती नगार थाना अंतरगत धर्मश्री की आवासिये कॉलोनी में बुद्वार राज बच्चों में विवाद हुआ विवाद इतना बढ़ा कि दलित युवाद पर पांच हैवादों ने केरोसिन डाल कर जिंदा जलाने की कोशिश की युवाद करीब साथ प्रतीशत छुलज गया दो दिन उच्चार के बाद शुकरवार को उसे भोपाल में जैफर कर दिया गया भोपाल ने युवाद अभी भरती है पुलिस ने तीन आरोपियों को हिरासत में ले लिया इस घटना के दो दिन पहले भी दोनों पक्षों में विवाद हुआ था लेकिन मोती नगर पुलिस ने दोनों पक्षों को समझाईश देकर लटा दिया था इसी मामले में आरोपी राजी नामा करने का दवाब बना रहे थे वहीं 14 जनवरी की रात आरोपियों ने परिजनों से मरफीट करते हुए धनसिंग को घेर लिया और उसी आग लगा दी आरोपी कई दिनों से परिव 452 307 34 वा SCST Act के तहस के सज़ कर दिया है सिंग्रॉली के चुकरी गाउं में शादी का जहासा दे कर एक नावालिक से दुश्कर्म करने वाले को पुलिस ने गरफतार किया है आरोपी ने नावालिक लड़की को पहले अपने प्रेम प्रसंग में फसाया फिर शादी का जहासा दे कर करीब 9 महा तक धुरा चाल किया लेकिन जब नावालिक लड़की ने प्रेमी के उपर शादी करने का दवा बनाया तो आरोपी ने शादी करने से इंकार कर दिया और जान से मारने की धमकी देने लगा इस बात की जानकारी लड़की ने अपने परिजनों को दी जिसके बाद परिजनों ने इसकी शिकायत मोरवा थाने में की जिसकी शिकायत के आधार पर पोलिस ने आरोपी ट्रेलर चालक को गिरफतार कर लिया ग्राम चुरुखी का एक मनोश शाकेत है, उसने नावालिक बच्ची के साथ में गलत कम किया था, रिपोर्ट होई थी दिनंग शत्रा एक 2020 को, रिपोर्ट के बाद अपराद प्रिजिबद कर, जैसे उसको जानकारी मिली, वो फरार हो गया था, उसकी गिरफतारी के लिए था प्राहरी मोद है और स्रीमान पुलिसे दिख्चक मोद है द्वारा टीम गठित की गई थी, वो इस टीम के द्वारा उस आरूपी को दिनंग बीश एक 2020 को बिरफतार किया जाकर, और मेडिकल कराया जाकर और नियाले में पेस किया गया बोपाल में गांधी नगर की गौन बस्ती के पारदी महले में एक दामाद ने अपने चाजा ससुर की हत्या कर दी, घटना दिर रात उस समय हुई जब दोनों साथ में बैठकर आरूपी के घर में शराप पी रहे थे शराप के नशे में खाने को लेकर कहा सुनी होने पर दामाद ब्यास सिंग अपना आपा खो बैठा और उसने अपने चाजा ससुर की हत्या कर दी, बताया जा रहा है कि दोनों का घर महले में आमने सामने है मृता का नाम नीमक सिंग बताया जा रहा है आरोपी ब्यास सिंग को पुलिस ने गरफतार कर लिया है पुलिस ने बताया कि पीड़ित मासुम घर से बाहर निकली थी तब ही मौका देखकर गाओं के एक नावालिक लड़के ने उसे पकड़ा है कर लिया और फिर उसके साथ दुश्कर्व की घटना को इंजाब दिया पीड़ित बच्ची रोते हुए घर पहुची और अपनी मा को उसने सब बता दिया जिसके बाद तक्काल परिजन मासूम को लेकर तहने पहुचे और आरोपी के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई सीधी के उत्तर करोधिया में 15 जनवरी को विजय पेट्रोल पंक के सामने मकान में एक लाच मिली थी जिसकी शिनाथ रियागराज उत्तर प्रदेश के शत्रुगन सिनाथ चौहान के रूप में हुई थी मृतक बस कंडेक्टर था और वे सुधा तिवारी के मकान में आता जाता रहता था पोलिस ने अंधी हत्या का रास खोलते हुए बताया कि महिला और मृतक शत्रुगन के बीच अनैतिक संबन थे शत्रुगन शराब का आदी था जिसके चलते वे अकसर सुधा के पैसे की मांग करता था और ना देने पर उसके परिजनों को बताने की धंकी देता था जिससे तंगाकर महिला ने पहले तो श्रतोगन को शराब पिलाई और जब वे शराब पी कर रड़ख़ाने लगा तो उसे धपका दे दिया जिससे श्रतोगन गिरकर बेहोश हो गया तब आरूपी महिला सुधातिवारी ने उसे स्टोर रूम में ले जाकर उस पर पेट्रोल दल कराग लगा दिया और घर का ताला बद कर फराग हो गए पुलिस ने आरूपी महिला सुधातिवारी को गरफतार कर जिल भेश दिया है यह दोडती हुई बराज जो आप देख रहे हैं वो बाराथ है फिजिकल ट्रेनर नीरज मालविय की नीरज मालविय ने अपनी बाराथ को अनोखे तरीके से इंडौर की सडकों पर निकाला आम तोर पर बाराथ में दूला घोड़े पर बैठ कर निकलता है लेकिन जो बाराथ नीरज ने निकाली वे कई मायनों में अलग है इसमें दूला नीरज दौरते हुए नजर आ रहा है वहीं उसके बाराथी भी उसके पीछे पीछे दौरते हुए नजर आ रहे हैं बता दें कि फिजिकल ट्रेनर नीरज ने अपनी शादी को अनोखे तरीके से करने के लिए एक संकल्प लिया था उसी संकल्प के जरिये उसने अपनी बाराथ का आयोजन किया जिसमें बाराथी अच्छी सेहत का संदेश देते हुए नजर आए जिस जगहां से यह बाराथ निकली लोगों ने काफी आश्चवे व्यक्ति किया लेकिन जिस तरहां से यह बाराथ निकाली जा रही है वे कई माईनों में अहम है बारात में शामिल होने आये बारातियों का भी कहना है कि जब नीरज ने अपने मोटों के बारे में बताया तो पहले तो विश्वास नहीं हुआ लेकिन जब उसने परियावरण सहजिता और सेहत के लिए यह अच्छा मेसेज का वर्णन दिया तो हम भी उसके साथ आ गए और आज उसकी बारात में दोड़ते हुए जा रहे हैं मैं इसका प्रस्तावला इसने बहुत टाइम पहले मुझे बाताया था कि जब भी मेरी शादी होगी मैं रनिंग करवाते हुए लिए बहुत टाइम से इंद्वर में कोचिंग दे रहा है फिजीकल ट्रेनिंग की दर्शरा में दान पर फ्री कोचिंग चलाते हैं यह सब जो प्लास्टिक मुक्त वही हमें इंदोर करना इंदोर हुई रहा है आप लोग जानते हैं उसके लिए भी भोसा है हमारी शादी में 16 तारिक से प्रोग्राम चल रहा है पूरा प्लास्टिक मुक्त है कुछ भी चीज नहीं हमारे पास प्लास्टिक की पूरा इस्टील का बरतन हम लोग यूज कर रहे हैं, प्लाश्टिक के कोई छहीत, मतलब डिस्पोईयल तक भी नहीं लिए. नीरज मालविये इंदॉर के खंडवा रोट के रहने वाले हैं, वहीं उनकी दुलहन निकिता बिल्लोर्ण इंदॉर के संगमनगर की रहने वाली हैं, नीरज मालविये ने खनवा रोड से अपनी बराद दोड़ते हुए निकाली और 12 किलोमीटर दूर निकिता विल्लॉरे के घर पहुती वहीं दुल्हन निकिता विल्लॉरे का कहना है कि जिस तरहां से नीरज ने एक मेसेज दिया है वह काफी सरहानिय है और उसके मेसेज का मैं भी काफी स्वागत करती हूँ पहले से पता था लेकिन इस तरह आएगी पता नहीं था अच्छा कर रहे है वह आगे शहर के लिए कर रहे है और फिट इंडिया के लिए कर रहे है तो काफी अच्छा है मैं उनको सपोर्ट में उनके हाँ ये बहुत अच्छी पहल है परियावरण के लिए और हम उसका स्वागत करते हैं स्वास्त के लिए भी अच्छा है हमारे प्रदान मंत्री जी का जो संदेश है उसके लिए भी बहुत अहम चीज है ये और हम सब को ये इसमें सयोग करना चीए पिल्हाल इन दौर के युवक ने जिस तरहां से एक पहल की शुरुवात की है वे कई मायनों में एहम है अब देखना होगा कि आने वाले समय में दूरे नीरज मालविये से अन्य युवक किस तरहां से प्रेणा लेते हैं संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से कूट मीती दखन न्यूद आपके हद नूद आप देख रहे हैं दखन न्यूद